तो दोस्तो हुंडे ने जब वो अपनी एक्स्टर को लांच कर दिया है और जो कि डारेक्टली कॉंपटिशन कर देगी टाटा पंच को तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम बात करेंगे हुंडे की एक्स्टर का जो बेस वेरियंट है उसमें हमें क्या क्या फीचर मिल जाते हैं और इसके रिगार्डिंग मैंने एक सोट वीडियो भी डाला था जिसमें मैंने इसके कुछ स्पैसिफिकेशन आपको बताई थी तो इस वीडियो में हम जल्दी से इस गाड़ी के जो स्पैसिफिकेशन है वो कवर करेंगे और थोड़ा सा एक सिर्फ डाइमेंशन को लेके हम इसको टाटा पंज से भी कंपेर करेंगे कि यह टाटा पंज से बड़ी है चोटी है या उसी साइज की कार है देखने में तो का आपके बजट में आ रही है और क्या आपकी जो रिक्वार्मेंट है उनको सैटिस्फेक्शन दे रही है या नहीं दे रही है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जुरूर प्रेस कर लें जिसे कि आप हमारी आने वाली नोटिफिकेशन को मिच नहीं करेंगे तो सबसे पहले प्रेंट्स मैं इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करूँगा क्योंकि इस गाड़ी में जो इंजन यूज गया है हुंडे वो इंजन अलरडी दूसरी गाड़ियों में इसके ग्रेंड आइटेन नियोस हो गई औरा हो गई वैन्यूग में भी ये इंजन आपको दिया जाता है तो वो है 1.2 लिटर का कापा पेट्रोल इंजन जो की पावर प्रोडूस करता है 81.80 बहप की 6000 रप्यम और टॉर्क प्रोडूस करता है 113.8 न्यूटन मिटर का 4000 रप करते हैं और सिर्फ और सिर्फ डैमेंजंस में ही मैं आपको इसको टाटा पंथ से कंपेर करके दिखाऊंगा क्या ये गाड़ी लैंथ में, हाइट में वीड़ में, टाटा पंथ से छोटी है, बड़ी है या बराबर है कोई ज्यादा डिफ्रेंस है या नही है वोग हम करते हैं दोनों ही गाड़ियों के जो डाइमेंसिंसंस से वह आपकी स्क्रीन पे हैं एक्सटर की जो लेंथ है वो है 3815 mm जबकि पंच की जो लेंथ है वह बिल्कुल मिनिमल सी ज्यादा है एक्सटर से अब बात करते हैं विर्थ की तो एक्सटर की जो विर्थ है वह है 1710 mm और पंच की जो width है वो है 1742 mm, मतलब अगेन पंच इसमें ज्यादा है, height के अगर बात की जाए तो height इसमें है 1631 mm, extra की height है 1631 mm, और punch की जो height है वो है 1635 mm, मतलब height में भी punch इसमें उची दिखाई दे रही है, अब बात करते हैं फ्रेंट्स, wheelbase की तो 2445 mm का wheelbase इसमें मिल जाएगा extra में, और 2450 mm का wheelbase आपको मिलेगा punch में, तो आपने dimensions देखी, dimensions के according मुझे नहीं लगता कि इन दोनों गाड़ियों में कोई भी difference आपको देखने को मिलेगा, लगबग हर चीज आपको बिल्कुल सेम मिल रही है, और उसी segment की गाड़ी ये Hyundai ने launch करी है, तो अब इसमें sitting capacity 5 मिलेगी, दोनों में ही sitting capacity 5 मिलती है, और dimensions में ही आपको boot space अगर मैं बताऊं, तो boot space extra में आपको punch से ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि punch में जब boot space है, वो है 366 लिटर का, जबकि extra में आपको 391 लिटर का boot space मिल जाता है, मतलब इस segment मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा boot space आपको यही गाड़ी प्रोवाइड कर रही है, तो अब friends हम केवल बात करेंगे extra के बारे में, और अब सबसे पहले मैं इसमें start करता हूँ, इसके comfort and convenience के features इसके base model के, तो base model की ही हम बात कर रहे हैं, तो base model में friends आपको power steering, power windows front मिल जाएंगी, rear की power windows आपको नहीं मिलेंगी, उसके साथ AC heater, accessory power outlet, rear seat headrest, adjustable headrest मिल जाएंगे आपको front के, और rear seat event आपको नहीं मिलने वाले, और keyless entry का option company इसमें base model से प्रोवाइड करती है, इसके साथ आपको USB charger, additional feature में foldable की मिलेगी, driver seat आपको height adjustment के साथ मिल जाएगी, और adjustable rear headrest भी इसमें additionally company आपको प्रोवाइड करती है, मतलब front तो इसमें base model में हैं ही, जबकि आपको पीछे के भी headrest भी adjustable मिल जाते हैं, जो कि एक काफी अच्छी बात है, तो यह थे इसके comfort and convenience के features, अब exterior में friends आपको front and rear silver skid plate मिल जाएगी, painted black garnish, rear garnish मिल जाएगी, body colored bumper मिल जाएगे, A pillar जो हो पूरा black out उसपे tape मिल जाएगी, और अगर मैं इसके complete profile, यानि tire profile की बात करूँ, तो 1652 आर 14 यानि 14 inch के tubeless radial tires में आपको मिल जाते हैं, तो अब friends बात करते हैं, इसके entertainment और communication part की, तो उसमें आपको कुछ भी नहीं मिलता, ना ही कोई music system मिलेगा, और ना ही कोई speaker वगरा का option दिया गया है, वो आपको बाहर से या accessory part में लगवाना पड़ेगा, अब friends मेन बात आती है, इसके safety features की, तो safety features जो है, वो इस गाड़ी के highlighting feature है, क्योंकि आपको मैंने short में बताया था, कि 6 airbag जो हैं वो इस गाड़ी में दे दिये गए हैं, base model से हैं, जो की जो इंडियन गवर्मेंट के norms हैं, वो उनको complete fulfill कर रही है, उसके साथ आपको ABS, EBD, central locking, power door locks, child safety locks, और आपको जो airbag हैं वो, आपको side वाले curtain वाले मिल जाएंगे, rear seat belts, seat belt warning, door azar warning, side impact beams, front impact beams, engine immobilizer, centrally mounted fuel tank, ये भी मैंने आपको बताया था, कि इस काड़ी का जो tank है, वो centrally mounted किया गया है, जो कि Tata से inspired मुझे लग रहा है, क्योंकि Hyundai ने Tata से ये चीज़ सीखी है, safety को लेके, और इसके साथ engine check warning, speed sensing, auto door lock, ISOFIX, child seat mount, और जो आपको seat belt मिलेंगे, वो pre-tentional और force limiter के साथ मिल जाएंगे, और impact sensing, auto door unlock भी आपको इसमें मिल रहा है, इसके साथ friends, जो advanced safety features companies में बताती है, कि उसने curtain airbags provide कर दिये हैं, जो कि safety में काफी अच्छा है गए, enhancement हुआ है, three point seat belt मिल जाते हैं, सभी seats के लिए three point seat belt आपको दिये गए हैं, और emergency stop signal जैसे आपको safety feature मिल जाते हैं, तो friends safety के जो आपने feature देखे, safety के feature जो वो base model से ही आपको भर भर के मिल रहे हैं, और जब आप इसके upper variants में जाओगे, तो फिर आपको जो safety के features हैं, वो और भी अच्छे मिलने वाले हैं, मतलब ये तो आपके base model से ही start रहेंगे, उसके बाद आपको higher variant में जो है, वो और भी अच्छे safety feature मिल जाएंगे, तो safety के मामले में मुझे लगता है कि गाड़ी बहुत ही अच्छी होने वाली है, बसरते इसका जो global N-cap test है, वो थोड़ा सा अच्छा आ जाए, तो ये गाड़ी सबको beat कर सकती है, क्योंकि इसका price जो हो काफी attractive है, तो अब हम price की बात कर लेते हैं, तो friends अगर इसके price की बात करें, तो सबसे पहले मैं आपको बता जाता हूँ कि ये गाड़ी जो है, वो आपको engine जो है, वो पिछला मिल रहा है, मतलब जो दूसरी गाड़ीों में company engine यूज़ करती है, वही engine जो है, वो इसमें यूज़ किया गया है, 1.2 liter का, जो कि आपको grand item, neos और aura वगरा में मिल जाता है, इसी लिए इस engine को company petrol और CNG में साथ ही launch कर दिया है, और साथ ही इसमें आपको automatic का option भी मिल जाता है, तो सबसे पहले अगर मैं आपको petrol की बात करूँ, तो petrol आपको 5,99,900 रुपे से exorum start होता है, और अगर इसका exorum petrol में बताऊं, last जो engine है, जो कि आपका SX optional connect DT AMT मिल जाता है, वो आपको मिलेगा petrol में 10,99,900 रुपे गा, यह exorum price मैंने आपको बताया है, और CNG का भी price मैं अभी आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम इसका जो petrol में on-road price देख लेते हैं, तो इसका EX जो model है, base model वो आपको 6,69,000 में, यानि 6,60,000 में आपको on-road आ जाएगा, और इसका जो top model है petrol में, जो AMT में आपको मिलेगा, वो मिलेगा 11,70,000 के आसपास आपको on-road आ जाएगा, अब friends बात करते हैं CNG की, तो CNG में हमेशा की तरह Hyundai ने आपको सिर्फ दो ही variant दिये हैं, SCNG और SXCNG, जिस जो कि आपको on-road पड़ जाते हैं, 9,25,000 SCNG मिल जाएगा, और SXCNG आपको मिल जाएगा 10,6,000, शिर्फ दो ही option मिलते हैं आपको, बेस मोडल SCNG और SXCNG आपको top model CNG में मिल जाते हैं, और friends इसके price और इसके जो variants हैं, उसके हिसाब से मुझे लगता है कि गाड़ी बहुत ही ज़्यादा बिखने वाली है, यह तो हमें आगे आने वाले time में बता लगा, क्योंकि इसका जो price है वो बहुत ही ज़्यादा attractive है, और इसमें variants का option भी आपको बहुत ही ज़्यादा मिल जाता है, बाकी इसके जो भी feature और on-road जब यह आएगी, जो लोगों का review आएगा, तो हम भी आपके लिए एक वीडियो लेके आएंगे, जिसमें इस गाड़ी के किसी भी variant का हम review करेंगे, जो भी हमें उस time पे available होगा, और अगर आपको इसका complete comparison चाहिए Tata Punch के साथ, तो मैं आपको फिर से कह रहा हूँ, मुझे comment में बताईए, ताकि मैं आपको वो video provide करवा सकूँ, तो base model में जल्दी सी मैंने आपको यही cover करके बताया है, अगर आपको ज़्यादा detail में जानकरी चाहिए, तो बिल्कुल आप comment करिए, मैं आपको उसके particular उसी variant के बारे में आपको वीडियो provide करवा दूँगा, तो चलिए friends मिलते हैं next वीडियो में, तब तक के लिए आप left वाली वीडियो पे click किजिए, जिसमें आपको Tata Tiago EV के बारे में complete पता लगेगा, और हमारी जो सबसे सस्ती सेफ EV कार है उसके बारे में पता लगेगा, और right वाली वीडियो पे click करेंगे, तो आपको पता लगेगा कि June 2023 में सबसे ज़्यादा बेची जाने वाली 10 गणियां कौन सी है, तो चलिए friends मिलते हैं next वीडियो में, तब तक के लिए thanks, have a good day.